मैसेल विकाश अंसर्वास्तो डीपूटी सुपरेंड और पुलीस जेपीएस जहारखन गवर्मेंट आप सभी का स्वागत करता हूँ सभी का वेलकम करता हूँ डीएसपी की पाट साला चैनल में यूटूब चैनल में यूपीएसी बस सिर्फ 60 और 65 दीन नेक्स 60 डेज और 65 डेज यूएब इसी में आपको करना है जो भी करना है फिर एक सालवार इंतियार करना है तो एक सालवार इंतियार नहीं करना है कैसे हम जीएस के पेपर को सॉल्ब कर पाएंगे जो 16 जून 2024 को आपका पेपर होने वाला ह कुछ चीज़ें हैं बहुत इसली कर पाएंगे तो आज इस सेशन का टार्गेट यह होगा कि आपका 30 कोस्टन हम लोग आपको करवाने में सफल हो पाएं ताकि आप परफॉर्म करें इसली यूपीएसी पूरे इंडिया का टफेस्ट एक्जामनिशन है डेफिनिटली इसके तुरू आप सेर्वेट बन जाते हैं तो देखते हैं कि आज जैसा आप देख रहे हैं कि टू रूस टू किलियर यूपीएसी पूरे इंडियाम है दो रूल है यह दो रूस में क्या क्या है वेरी फर्स्ट पहला जो है वो प्रिवियस येर कोस्टन पेपर आप सब जानते हैं कि सभी लोग काते हैं कि प्रिवियस येर कोस्टन पेपर आपको पढ़ना है पढ़ना चाहिए मै कुछ चीजियों को लेकर आया है, कुछ ऐसे एविडेंस, चुकि आपको देखेंगे तो आपको confidence आएगा कि हाँ, इस तरह से करने से benefit होता है, चलिए गपर देखते हैं तेरी से कि क्या हो सकता है, लास्ट 2024 के questions को देखें, 23 के questions को देखें, आप लोग सेट A का कुछ questions है, उसको देखने का प्रयास करें, 25 ऐसे questions हों के जो आप आसानी से कर पाएंगे, जैसे पर कि आप लोग बात करें कि 24 questions में कि ये target है मेरा कि आपका 30 questions जो है, ये आप easily कैसे solve कर पाएंगे, तो around 30 to 35 questions आप solve कर पाएंगे, आज के session से ये benefit आपको definitely होने वाला है, इसको आपको दो section में पार्ट करतें, मेरी first previous year question paper को देखें, यदि आप इसको solve करतें, तो around इससे लगबग 20 से 20 to 25 questions you have to solve easily, ठीक है, how can you solve, इसको हम लोग देखेंगे कि आप कैसे कर पा रहें, और next year है, 10 questions की बात करेंगे, मेरी target है कि आपका 10 questions हम लोग और आसानी से करवा पाएं, इसलिए इस questions को आप solve कर पाएंगे, it means around 30 to 35 questions, आज के सेसम में ये चीज हम लोग लेकर आया है, मैं आपको लेकर आया हूँ, इसको हम लोग solve करते हैं, ठीक है, ये 20 to 25 questions का, अगर इसको दो segment में divide किया जाए, suppose हम लोग बात करें, science and technology की बात करें, तो science and technology ये एक पार्ट है, इसके अलावा, इसमें जो है, अगर हम लोग environment, EBS की बात करें, परियावरन का, तो इसके संदर में, यदि आप last 15 years का, last 15 years के question paper को अगर आप देखते हैं, तो कई question आपके फिर repeat होगे, as a dish question repeat नहीं होता है, manually अगर ध्यान दिया जाए, मैं वे आपको बताऊंगा, कैसे question repeat होते हैं, तो science and tech में, last 15 years करने से आप कई question बना पाएंगे, similar अगर हम लोग बात करें कि Indian history की बात करें, भारती दिया, इंडियन इंडियन पॉलिटी, similar as, art and culture, art and culture का, प्लस जो है वो, कुछ traditional economy का, जो section है वो, तो ये मैं कहूंगा, कि इन सभी topic का जो है, प्लस आप जिग्रफी को ले ले, इसके last 25 years के questions आप बना ले, solve कर ले, इसके 50 years के solve आप कर ले और ये 25 years के questions को solve कर दे, चलिए, देखता हूँ कैसे, किस तरह से फेरिपेड़ी, ये 20, आप देख रहे हैं, pre 2023 का state A का question, इस question को अगर आप ध्यान से देखे, इसमें क्या हो रहा है, इसमें कुछ books दिया हुए, literary works और इधर author दिया, last ये जो question था, वो फ़र different किया गया था, पुछा गया कि, इसमें से कौन कौन correct है, only one, two, only three, all four, देवी चंदर गुप्तम है, या मिलिंद पन हो है, ये same question पहले आ चुका है, देखते हैं, ये question कहां आ चुका है, 1997 में देखेंगें, अगर आप मिलिंद पन हो, ये question आपका पहले आ चुका हो, 1997 में ही एक और question आया था, जिसके option में, देवी चंदर गुप्तम भी था, देवी चंदर गुप्तम, एट में सगर 1997 question अगर आपने solve किया है, तो फिर आपको ये दो चीज पहले से दिख रहा है, तो इसली आप इसको पकड़ पाएंगे, कि क्या correct है इसमें से, चली एक evidence यह हो गया, जिसको आपको लगता है, कि हाँ ये करने से आप solve कर पाएंगे, question number two, second question को देखे, 2023 का question है, आप इसको ध्यान से देखे, इसमें हम क्या देख रहे है, soul के बारे में कहा गया है, तो कहा गया है कि soul are not only the property of animal and plant life, but also the rocks and running water and many others natural objects not look or as living by other religious sects, मतलब soul के बारे में कहा गया है, ठीक है कि क्या बता रहा है, ये चीज़े क्या बुदिज़म, जैनिज़म, सिविज़म and वैशनि़िज़म किस में कहा गया है, same 23 का question को हम लोग देखे, 2010, 2010 का देखेंगे, तो ये जैनिज, जो जैनिज़ फिलोसिपी है, इन्वर्सल सोल के बारे में कहा गया, इसका answer क्या हो जाएगा, जैनिज़म हो जाएगा, तो same question, 2010 में उचा गया था, कितना इज़री है, next अगले question क्यों बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं, finance bill, 2023 में कोशन आया था, finance bill और money bill के बारे में, Indian Parliament में क्या चीज़े हैं, इसे से related questions जो है, 2015 में money bill, 1980 में पीछे चल जाए चोड़ो दिज़े इसको, 2013 में money bill, तो हम क्या देख रहे हैं कि, already 2010 में या 13 में money bill से question पुछा गया है, तो जब money bill से पुछा के अगर हम पढ़ेंगे, तो इसको आपको easily solve कर पाएंगा, तो ये देख चाएगे हैं ना questions को, नेक्स 2023 का एक और question के और देखिए, ये एक ऐसा segment है, जिससे हमेशा question पुछा जाता है, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे, इस segment से, always your question से वो पुछा जाता है, ये क्या है, constitutional development, ठीक है, जो constitutional development हुआ, from 1970, from 1773, regulating ads लेकर 1947 तक, ये जो constitutional development है, इससे questions बराबर, last 10 years से, तकरीबन इससे questions उचे जा रहे है, एक question इससे अवस से आएगा, अगर आप ये कर लेंगे, तो एक question आपका solve हो जाएगा, मश्किल नहीं है, ठीक है, तो ये भी question repeated है, कैसे सो दिखेंगे, तो चार्टर एक्ट 1833 की बात करेंगे, तो ये चार्टर एक्ट 1833 जो है, ये same question 2003 में भी आया था, चार्टर एक्ट 1833 इससे related, तो आप पकड़ पाएंगे इसको, इस बिखर आगे बढ़ेंगे, गर आपनों लोग तो दिखेंगे, तो एक common question आज़कर पूछा जा रहा है, वो क्या पूछा जा रहा है, वो पूछा जा रहा है कि philosophy of constitution, purpose of constitution, तो constitution के philosophy से questions पूछ ले जाते हैं, इस करद वो आपको constitution के philosophy पर ध्यान देना है, and constitution के क्या, तो main content पर उसके purpose पर ध्यान देना है, ये questions, always इस तरह के questions पूछे जा रहे हैं, तो ये भी हम लोग कर सकते हैं इस से related देखिए ध्यान से questions कितने आए constitutional government ये फिर ये same constitutional government question repeat हो रहा है तो इस तरह से कई questions अगर आप देखें कि schedule area हाल की दिनों में trend ये बना है कि schedule area से tribes से question पुछे जा रहे है tribe से questions आ रहे हैं अगर हम tribes को ध्यान से देखें उससे schedule area से question पुछा गया तो tribe से question आपका अवस्य बनेगा ठीक है यही question इसी दरह से schedule tribe से 2007 में भी question पुछा गया है ठीक है बहुत बारी किसे manually से अगर हम ध्यान देखेंगे तो यह question हम लो solve कर पाएंगे ये क्या हुआ मस्प एल्स का देखेंगे यह 23 में question है और यही topic पुछा गया था 2003 में भी ठीक है just like reverse की बात करेंगे तो reverse से भी इस तरह से question 2010 में भी पुछा गया था तो मैं just एक आपको idea दे रहा हूँ कि देखो क्या findings क्या है हमारा findings यह है कि एगर हम लोग last 25 years of questions को ध्यान से देखेंगे तो कई चीज़े हम कर पाएंगे तो यह है importance previous year question paper का सित कह देने से नहीं होगा आपको बहुत ध्यान से उसको पढ़ने के औशक्ता है है ना तो यह करने से इस तरह से भरे पढ़े हैं question मैं सारा 2023 का question लेकर आया हूँ ऐसे 20 से 25 question आपके बन पाएंगे ठीक है तो यह सारा पीडियेप अगर आपको पीडियेप चाहिए तो यह आपको मिल जाएगा पीडियेप जो है हमारा टेलिग्राम चैनल है DSP की पार्ट सला यूपियर से के लिए आप उस टेलिग्राम के जोईन करते हैं उसमें सारा पीडियेप आपको मिल जाएगा सारा डिटेल्स आपको वहां मिल जाएगा तो एक चीज़ जो है सो मैंने आपको बताने का प्रयास किया क्या-क्या चीज़े हैं तो प्रिवियर से कोश्चन पेपर का एक पार्ट यह हो तो अरॉंड 25 कोश्चन 20 कोश्चन जो मैंने आपको कहा था वो इससे सॉल्ब कर पाएंगे आप लोग देख लिया कि सब मैं बोल नहीं रहा हूँ प्रूप भी कर रहा हूँ ठीक है कि मैं पुलिस वाला भी हूँ तो एविडेंस के साथ ही अपनी बात रखता हूँ तो यह वाली चीज़े हैं अब लोग टेन कोश्चन की बात करेंगे कि हाँ यह दस कोश्चन सर क्या आप आ रहा है तो एक जो आपका प्रसेप्सन है उस जेनल प्रसेप्सन को छोड़ दीजिए उससे इसको सॉल्ब नहीं करना है इसको कैसे सॉल्ब किया सकता है तो उसके लिए जरूरी है कि थोड़ा सा कूल एंड काम रहने की आशकता है एक्जामनेशन क्वेशन देखकर हम एक परसेप्सन क्रिएट कर लेते हैं कि इस बार तो कॉष्टन बहुत टफ है हम नहीं कर पाएंगे बहुत थी टफ पूछा है एलिमिनेशन तियोरी को तो पुरा खत्म कर दिया है पिछला 2020 थी कि जब एक्जाम हुआ उसके बाद जो है पूरे देश में सन्नाटा सा अचा आ गया यह रही क्वेशन तो बहुत टफ पूछा गया कटव मास्क क्या जा पाया 88.2% अराउं 45% के आसपस कटव गया है प्री का तो उसको देखकर हम लोग एक पूरे महौल जो था वो थोड़ा एडवर्स और बड़ा साइलिट मोड में सभी लोग चले गये थे किसार यह से कोश्चन दिखी कितने सारे कोश्चन है जो मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ आसानी से देख सकते हैं ठीक है अब मैं बात करूँगा सेकेंड सेगमेंट की दस कोश्चन हम लोग कैसे कर पाएंगे पहला मैंने कहा एग्जामेंशन हौल में हमे're cool and calm रहने के ओशकता है कोश्चन बेर पढ़कर हम ये प्रसेशन न लाएं यए पहले से कोई प्रसेशन लेकर एग्जामें हौल में ना जायए कि अरे एक्जाम तो बहुट टफ होने वाला या हमने एक लुक में एक्जाम में कोशन देखा और हमने का कि हो हो बहुट टफ आया मेरे तो सेलेक्शन नहीं होगा पढ़ा हुआ कुछ भी नहीं आया ऐसा नहीं अगर आप कूल और काम एंपेसेंट रखेंगे रहेंगे तो कॉंफिडेंस लेबल भी हाई होता है कॉंफिडेंस लेबल हाई होगा तो पर्फॉमेंस बेहतर सुधर पाएगा इसलिए मैंने कहा है नो परसेप्शन कर्मनादिकारस्ते माफ अलशू कदाचन है ना तो आपका काम है कर्म करना वहाँ पर काम करना चाहिए तो ये दस कोश्चन कहां से हो पाएगे सो एक बर देखने का प्रयास करें हम लोग कैसे हो पाएगे कुछ शिजे हैं जैसे की अगर हम देखें कि सम करके last 2023 में कुछ question पुछा गया इसमें लिखा हुआ है sum number 2 में भी sum number 3 में भी sum number 4 में भी sum तो ये जो एक trend नया चीज आया कि मैं sum अगर तो इस तरह से अगर कुछ words लिखे गया है keywords है कुछ ऐसा word है अगर आप ये करते हैं तो ऐसे questions में एक sum होना probability होती है कि जो सही answer होना है वो क्या हो जाएगा इसका correct answer होने की ज़्यादा chances क्या है all four चुकि सब में sum है तो ये all four होने की संबहना ज़्यादा हो जाएगा पहला ये देखी गए अगर आपको लगता है कि sum वाला कुछ questions है तो अगर आप बिल्कुल नहीं जानते हैं तो भी एक अनुमान लगा सकते हैं कि ये सही हो सकता है ये पहला है जो 2023 में last question पूछा किया था उसे परकार आगे भी देखेंगे फिर एक और question आगया जिसमें against some and some and some macronism ये दिया हुआ है ये बताने का मैंने कोसिस किया कि देखुआ है ऐसा कर सकते हैं तो पहला सम वाला चीजों को लेकर चला कि सम के बारे में next जो keyword हो सकता है वा है आपका ये it can be it can be it can be it can be तो इस कर दोए it can be अगर आ रहा है तो ये सही होने की समभाना ज़्यादा होती है all three मतलब सभी सही हो सकता है it can be तो ऐसे question में आप ये कर सकते है ठीक है दो तोड़ा से मैंने आपको दो चीज़े बताई third को देखे third क्या है third ये है कि अगर कुछ ऐसा topic है खासका science and technology में यहां बाते की जारी है green hydrogen की तो green hydrogen के बारे में जो चीज़े है चुकि इसमें भी बहुत potential है ये future काफी planning है ये future का fuel है ठीक है तो अभी इस पर research होना बागी है इसके सारी चीज़े अभी पत्ता खुलना बागी है अभी सारा कुछ research इस पर नहीं हो पाया है है ना तो ऐसे संदर में क्या हो सकता है इसका role क्या है इसका सारा role हो सकता है इसको maximum चीज़ों में यूज़ किया जा सकता है तो आपका सकते हैं कि इसका use maximum चीज़ों में किया जा सकता है तो green hydrogen से सारा हो सकता है इसके लिए बहुत इंपॉर्ट तो करेंट टेक्नलोजी का एक पार्ट इसमें बात करें बहुत पॉटेशियल इसका फ्यूचर में काफी उजेज है अभी तो करी रहें बट फ्यूचर में काफी है इसमें अभी रिसर्च होना बाखी है अगर हम कहते हैं कि इसको एक बार इस्तमाल करेंगे और रही साइकिल नहीं करेंगे इसकी गलत है मैं आपको एक एडिया देना चाहरा हूँ एक अप्रोच बताने का प्रियास कर रहा हूँ कि अगर कुछ ऐसा आता है कोई ऐसा फ्यूर कोई ऐसा फाइबर कोई ऐसा ऑबजेक्ट जिसका यूज करना है फ्यूचर के पॉड़ने वह से तो उसका प्रोस्पेक्टस काफी वा एक अप्रोच प्रियास कर रहा हूँ कि क्या है आज करेंड यह वहीं चला है क्या की कहता है कि कॉंस्टिट्टियूशन डिफाइन डिफाइन्स डिफाइन्स डिफाइनस Constitution अफ इंडिया सटेनली किसी चीज़辉न्ड नहीं कर पा रहा है मनूण कई चीजे हैं जो डिपैट तो यह question statement wise आसान होता है यह tough नहीं होता है कि अगर इन दोनों में कोई भी एक गलत है तो फिर आपका सीधा easily आसानी से बनाएंगे कि statement one जो है correct है तो आपका सकते हैं कि statement one correct है statement two incorrect तो यह वाला question थोड़ा इजी होता है पहले के समय भी इस तरह से प्रशन पुछा जाता था फिर इसको repeat कर दिया इसको पहले ए आर असर्शन और रिजन ए आर के नाम से जाना आता था उससी को statement one और two करके दिया हुआ है ऐसा तो ncrt cbsc board में 10th class से इस तरह के pattern में question पुछे जाते हैं ठीक है फिर देखिए पुछुदि है इंडिय डिफाइट फिर आगे नागि इंडिय डिफाइट तो इसको डिफाइट नहीं किया गया है civil contempt and criminal को डिफाइट नहीं किया गया है बाकि सब सही है it means one two four is correct है ठीक है तो यह ट्वैंडी 23 का है 22 का यह नेक्स हम लोग बात करेंगे इसको देखते हैं यह लगातार पुछ रहा है चुकि लास्ट यर यूकरेन काफी चर्चा में था ठीक है तो यूकरेन से कुछा गया कि यूकरेन का जो बॉर्डर है वो टेच कर रहा है तो यूकरेन काफी न्यूज में था ठीक है उसके पहले अ इसराइल न्यूज में है आपका आप देख रहे हैं इसराइल and then और क्या न्यूज में तो इसराइल के साथ आपका यहाँ पर जितने भी कंट्री है उनको आपको ध्यान से देखना पड़ेगा फिलिस्तीन हो गया जॉर्डन लेमनोन और सीरिया और टर्की तो ये countries को ध्यान से आपको पढ़ दें कि आउशकता है इस बार ये expected है कि 2024 में इससे questions आ सकते हैं तो ये expected topic है इसका अलग से हम लोग classes और वडियों बना लेंगे तो मैं आपको एक कर रहा हूँ कि 100 questions में एक question आप इस तरह से पढ़ेंगे तो एक question आपका safe hope आएगा ठीक है वैसे ही देखिए हाल के टाइम में क्या हुआ तो हाल के टाइम में जो पैरेट समुदरी लूटे रहे हैं कई लूट पार्ट होई है भारा सरकार ने भी help किया है बीरान के कुछ लोगों को भारा सरकार ने पैरेट समुदरी लूटे रहों से मुक्त करवाया है तो ये वाला एरिया काफी चर्चा में है तो हो सकता है कि इस बार इस चीज़ को अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं तो ये आपके लिए important है क्या तो हॉर्ण आफ आफरीका हॉर्ण आफ आफ आफरीका के ये जो country है और ये जो बेट है बावेल मांदेव या फिर गल्फ आधन इस पूरे जोन को आपको अच्छे से पढ़ने के अशकता है यमन की जो tribe है जो होती tribe है जो लगतार नूट पार्ट कर रही है इस एरिया में जो इजराय से आ रहा है उसको लूट पार्ट कर रही है तो इसे हमें पढ़ने के अशकता है अलग से हम लोग इसको class इसका ले ले लेगे अलग से एक video बना लेगे ठीक है तो दो ये important है एक का आपका area और एक ये अरेवियंसी का ये पूरा area इसे आप अवसे ध्यान से पढ़ दूजिए तो ये statement based कुछ questions था ये तो मेरे purpose सिर्फ है आपको बताने का क्या करना है तो इसमिस कि अगर आपका ये hundred questions जीज पेपर one में अगर हमारा paper one में अगर hundred questions आ रहा है और हमें लाना कितना है तो around अगर आपका minus करके 50 52 correct हो पा रहा है around 50% तो आप safe है कैसे कर पाएंगी minus करके तो आपको चलना पड़ेगा one two one one two one एक question एक एक करके select करना पड़ेगा जैसे player match में कैसे करते है one two one one two one एक study बनती है कि भाई बुम्रा के against में batting कैसे करता है या बुम्रा ने बनाया कि बुम्रा जो है वो कैसे batting कैसे balling करेगा किसके खिलाब विराट बोलीजी के खिलाब इसका पहले से workout होता है player two player एक player के against में एक player वैसे ही आपको एक question के against में एक question तियार करना पड़े है कैसे तो सबोच किजिए एक question आपने त्यार कर लिया one two one mark कर रहा है तो पहला question आपका क्या हो गया तो पहला question मैं आपको कहा कि ये इसराइल and फिलिस्तिन या फिर जो आपको मैंने कहा कि Arabian Sea का जो एरिया है अगर politically इसको हम लोग देख लें जो और फिकली देख लें तो एक question इस argument है अगर हम इसे पढ़ लें तो इससे भी question आने के समभूना है बतला तो बचा कि इतना 98 question बचा इस तरह से one two one अगर आपको पहले से बता दिया जाए कि हां ये ऐसे topic है जिसों करने से question आपका solve हो जाएगा तो भाई पास ही करना है na qualify करना है master तो बना नहीं है specialist बने की 50 52 questions कैसे solve कर पाएंगे it means आप कितना कर पाएं 60 65 65 75 70 के आसपास attempt ले रहे हैं तो आपका 50 के आसपास सही correct हो पा रहा तो one two one mark करें आप qualify कर जाएंगे तो previous year question को छोड़ना नहीं है अच्छे से पढ़ना है 20 से पचीस question जो है आपके वहां से बन जाएंगे and 10 question का मैंने कुछ एक idea आपको approach देने का प्रयास किया science and technology का and कुछ current affairs का और कुछ keyword some some and it can be and other things जो future में काफी काम आने वाला हो जिस पर research काफी होने वाला है ऐसे करने से 20 से 30 question आपके बन जाएंगे 30 के आसपास आप बना पाएंगे चले मुझे लगता है कि ये video आप लोग के लिए काफी helpful का एक और कल भी अभी मिस्रा जी ने एक video upload किया है उससे अवसे देखी IOCN का स्रीजूरों ने लाया है जिससे question आपका बन जाएगा तो आपको इस बार PT qualify कराना है प्री qualify कराना है ये DSP की पार्ट सारोत की जो पूरी team है ये लोगों ने ठान लिया है कि आपको pre qualify कराना है अगले 60-65 दिनों में हम लोग कैसे 50-55 को सॉल्ब कर पाएं इसको हम लोग सॉल्ब कर सकते हैं आसानी से confidence होना चीए घबडाना नहीं है निराश नहीं होना है आप इसे आसानी से कर पाएंगे चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद बहुत जज़ मिलते हैं अब सब्सक्राइब को दन्यवाद